हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे Marathi Sulabhabharati इयत्ता सहावी यानी कक्षा छठी, इसका दूसरे पार्ट का maza anubhav इस पार्ट का स्वाध्याय। प्रश्न पहला, का ते लिहा। का ते लिहा यानी कारण लिखना है। अ, रीमाने आनंदाने उड्या मारल्या। इसका हिंदी में अर्थ है रीमा ने आनंद से यानी खुशी में आके नाचना शुरू कर दिया। तो इसका उत्तर है, आईने सांगितले उद्या आपल्याला आगगाडीने मामाच्या गावाला जायचे आहे, म्हणून रीमाने आनंदाने उड्या मारल्या। आ, मुलाने बाळाला मांडीवर घेतले। इसका हिंदी में अर्थ है बच्चे ने छोटे बालक को अपने गोदी में लिया। उत्तर, बाळ मुलाकडे पाहून खुदकन हसले, म्हणून मुलाने बाळाला मांडीवर घेतले। ई, मुलाचे मन आनंदाने थुई थुई नाचू लागले। इसका हिंदी में अर्थ है बच्चे का मन खुशी से थुई थुई नाचने लगा। उत्तर, पानांची सळसळ, नदीच्या पाण्याची खळखळ ऐकू येऊ लागली। झाडीतील पक्ष्यांची किलबिल, शेतात चरणाऱ्या गायींचे हंबरणे, बकऱ्यांचे बे बे हे सारे वातावरणात मिसळून गेले होते। शेतातली पिके वाऱ्यावर मंद मंद डुलत होती, हे पाहून मुलाचे मन आनंदाने थुई थुई नाचू लागले। बडी मुलांना गहिवरून आले। इसका हिंदी में अर्थ है बच्चों की भावनाएं भर आई। उत्तर, आजीच्या हाताचा थरथरणारा स्पर्श खूप प्रेमळ अन बोलका होता। आजीने मुलांना जवळ घेतले। तिने मुलांच्या डोक्यावरून तोंडावरून हात फिरवला, म्हणून मुलांना गहिवरून आले। प्रश्न दुसरा, सुट्टी कधी संपली ते आम्हाला समजलेच नाही असे मुलाला का वाटले? तुमच्या शब्दांत लिहा। इसका हिंदी में अर्थ यह है, छुट्टी कब खत्म हो गई ये हमें समझ में भी नहीं आया, ऐसे बच्चों को क्यों लगा, आपके शब्दों में लिखो। उत्तर, मामाच्या गावी मुलांनी खूप धमाल केली। विहिरीवर पोहायला जाणे, शेतात बागडणे, आंब्याच्या झाडावर चढणे, कैऱ्या खाणे, पाडाचा आंबा तोडून खाणे, बैलगाडीतून मामाबरोबर फेरफटका मारणे, शेतावर जाणे, आमराईत मामाबरोबर फिरायला जाणे, म्हणून सुट्टी कधी संपली हे आम्हाला समजलेच नाही असे मुलाला वाटले। प्रश्न तीसरा है, वाचा सांगा लिहा। इसका हिंदी में अर्थ पढ़ो, बताओ और लिखो। अ, नादमय शब्द। नादमय शब्द में आपको उदाहरण दिए हैं छुम छुम और झुक झुक।
ये प्रश्न का उत्तर जो है बच्चों, ये जो नीचे शब्द दिए हैं आपको, छुम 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 और झुक झुक, ये आपको पढ़ना है, बताना है और अपनी कॉपी में लिखना है, बस इतना ही करना है इसमें। अगला प्रश्न, प्रश्न चौथा, खालील प्रश्नांचे समानार्थी शब्द लिहा, यानी नीचे दिए गए शब्दों के समान अर्थ के शब्द लिखना है। उत्तर, वारा यानी हवा या पवन, तोंड यानी मुख या चेहरा, रस्ता यानी मार्ग या वाट, आई यानी माता या मातोश्री, शेत यानी वावर या कृषि। तो ये बच्चों जो मैंने दो दो समान अर्थ के शब्द लिखे हैं, आपको एक ही शब्द लिखना है समान अर्थ का उत्तर में। प्रश्न पांचवा, जोड्या जुड़वा। ये जोड़ी है, ये जोड़ी हमें लगानी है। इधर अगट दिया है और इधर बगट दिया है। अगट के शब्दों की जो जोड़ी है वो बगट के शब्दों के साथ हमें लगानी है। तो देखो मैंने इसके उत्तर बना के रखे हैं। ये है उत्तर, जोड्या जुड़वा। आगगाड़ी, इसका उत्तर है नंबर तीन झुकझुक। पैंजण नंबर पाँच छुम छुम। घुंगुरमाळा नंबर एक खुड़ खुड़। बैलगाड़ी नंबर दो खड़खड़ और पानी नंबर चार खड़खड़। तो ये इसके उत्तर हैं। इधर ये गाड़ी, पैंजन, घुंघुरमाळा, बैलगाड़ी, पानी ये दिया है और इनके आवाज़ किस प्रकार के होते हैं तो ये यहाँ पे उसकी आवाज़ों की जोड़ी लगा के दिखाई है। प्रश्न नंबर सहा यानी छठा प्रश्न, गाईचे हंबरणे तसे खालील पशुपक्ष्यांचे आवाजदर्शक शब्द लिहा। यानी कि इसका अर्थ ये है कि गाय की आवाज़ को हम्बरने बोलते हैं, उसी प्रकार से दूसरे जो पशु और पक्षी हैं उनके आवाज़ दर्शक शब्द हमें लिखना है। तो हम इसका उत्तर देखते हैं। ये उत्तर है बच्चों, बकरी बेबे, वाघ डरकाळी, बेडूक डराव डराव, कुत्रा भू भू, मांजर म्याऊं म्याऊं और मोर केकारो। यानी बकरी की आवाज़ को हम बेबे बोलते हैं, वाघ डरकाळी बोलते हैं, बेडूक यानी मेंढक उसकी आवाज़ को डराव डराव बोलते हैं, कुत्रा यानी कुत्ता भू भू करता है, मांजर यानी बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है और मोर यानी मोर ही होता है, उसकी आवाज़ को हम बोलते हैं केकारो। अब प्रश्न सातवां है, खालील वाक्प्रचारांचा वाक्यात उपयोग करा।
यानी नीचे ये जो वाक्प्रचार दिए हैं उनका एक एक वाक्य हमें बनाना है, उसका वाक्य में प्रयोग करना है। तो ये बच्चों आपको आ, करना है प्रयोग। आप किताब में देख के भी कर सकते हैं, दूसरे भी वाक्य बना सकते हैं। मैंने आप लोगों को समझने के लिए एक एक वाक्य यहाँ बना के दिया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप यही वाक्य लिखेंगे, आप अपने मन से वाक्य बना के इसमें लिख सकते हैं। अ है खुदकुन हंसने, तो इसका मैंने वाक्य में प्रयोग किया है। मावशीच्या मांडीवर बसलेले बाळ माझ्याकडे बघून खुदकन हसले। आ गाढ झोपणे, मुलाच्या मांडीवरचे बाळ बाहेर पाहता पाहता गाढ झोपले। ये बच्चों मैंने आपको समझने के लिए पाठ के ही अंदर के वाक्य के प्रयोग बनाए हैं, आप इसमें दूसरे भी लिख सकते हैं। कडकडून भेटणे, बऱ्याच दिवसांनी भेटल्यानंतर मी व माझी मैत्रीण कडकडून भेटलो। टुकू टुकू पाहणे, छोटेसे बाळ बाहेरची झाडे टुकू टुकू पाहू लागले। आनंदाने थुई थुई नाचणे, शेतातील पिके पाहून माझे मन आनंदाने थुई थुई नाचत होते। गहिवरून येणे, आजीच्या प्रेमळ स्पर्शाने मला गहिवरून आले। तो ये हो गया बच्चों आपके सातवें प्रश्न का उत्तर। प्रश्न आठवां है, बाजार हाट यासारखे आणखी काही जोड शब्द लिहा। देखो बच्चों, इस प्रश्न का अर्थ ये है कि बाजार हाट ये एक शब्द है, जोड़ शब्द। तो इसमें बाजार यानी भी बाजार होता है और हाट यानी भी बाजार होता है। दोनों शब्द एक ही अर्थ के हैं, लेकिन फिर भी इनको जोड़ के लिखा है। तो इस प्रश्न में ये पूछा गया है कि इस बाजार हाट जैसे और कुछ जोड़ शब्द आपको यहाँ लिखने हैं। मैंने आपको उदाहरण के लिए उत्तर में लिख के बताए हैं, आप अपने मन से भी इसको लिख सकते हैं। ये देखो बच्चों, प्रश्न आठ का उत्तर, बाजार हाट जैसा एक शब्द मैंने लिखा है, पाला पाचोड़ा। पाला यानी भी कचरा होता है, पाचोड़ा यानी भी कचरा होता है, जो कि पेड़ की सूखी हुई पत्ती गिरती है उसको हम बोलते हैं। केर कचरा, केर यानी भी कचरा होता है, कचरा यानी भी कचरा होता है। तो ये बाजार हाट जैसा एक शब्द हो गया। काम धंधा, इसमें भी काम यानी भी काम होता है, धंधा यानी भी काम होता है, तो काम धंधा एक शब्द हो गया। कोर्ट कचहरी, कोर्ट और कचहरी दोनों शब्दों का एक ही अर्थ है, लेकिन फिर भी इसको जोड़ के लिखा है। झाड़े झुड़पे, झाड़ और झुड़ुप ये दो शब्द एक ही अर्थ के और इनको जोड़ के लिखा है। पाने फूले यानी पान यानी पत्तियां और फूल। सब्जी मंडी, सब्जी का जो बाजार होता है उसको सब्जी और मंडी बोलते हैं, तो ये सब्जी मंडी ये भी इसी प्रकार का शब्द है, जिस प्रकार से ये शब्द है बाजार हाट। तो ये हो गया आपका आठवें प्रश्न का उत्तर।
अब देखते हैं नौवां प्रश्न। प्रश्न नौवां है, तुम्ही एखादे चांगले काम केले आहे त्या प्रसंगाचे अनुभव लेखन करा। इस प्रश्न में बच्चों ये बताया, पूछा गया है कि आपने अगर कोई एक आध अच्छा काम किया हो तो उस प्रसंग का अनुभव लेखन आपको अपने शब्दों में करना है, आपको अपने शब्दों में करना है। जैसे कि कोई भी एक आधा अच्छा काम किया हो आपने, उसको इसमें लिखना है। तो आपको मैंने फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए एक यहाँ उत्तर लिख के दिखाया है, लेकिन ये मेरा उत्तर है, आप अपनी शब्दों में आपको जो काम अच्छा लगता है उसका उत्तर लिख सकते हैं। देखो थोड़ा सा इसका उत्तर देख लीजिए मैंने कैसे लिखा है। देखो मैंने ये उत्तर लिखा है की नागपूरच्या सीताबर्डीच्या रस्त्यावरून एक वृद्ध आजोबा जात होते। ते काठी टेकवत टेकवत रस्ता ओलांडण्याचा प्रयत्न करत होते, पण रस्त्यावर रहदारी खूप असल्यामुळे ते रस्ता ओलांडण्यासाठी बुचकळत होते, कारण ते आंधळे होते। गाड्यांचे एकसारखे हॉर्नचे आवाज त्यांना ऐकू येत होते। मी धावत जाऊन त्यांना अशा अवस्थेत बघताच रस्ता ओलांडण्यासाठी त्यांचा हात धरून मदत केली व त्यांना रस्ता ओलांडून दिला। मेरी दृष्टि से मुझे एक अच्छा काम लगा और मेरा अनुभव मैंने यहाँ लिखा, आप अपना अनुभव लिख सकते हैं। इस अनुभव को मैं थोड़ा सा हिंदी में आपको समझाती हूँ कि किस प्रकार का अनुभव है। इसी प्रकार के अनुभव आप लोग भी इसमें, इस उत्तर में नौवें प्रश्न के लिख सकते हैं। नागपूरच्या सीताबर्डीच्या रस्त्यावरून एक वृद्ध आजोबा जात होते, यानी कि नागपुर की सीताबर्डी का जो रास्ता है उस रास्ते से एक वृद्ध आजोबा यानी दादाजी जा रहे थे। ते काठी टेकवत टेकवत रस्ता ओलांडण्याचा प्रयत्न करत होते। वो अपने पास जो स्टिक थी उसको टिकाते टिकाते रास्ता पार करने का कोशिश कर रहे थे, पण रस्त्यावर रहदारी खूप असल्यामुळे ते रस्ता ओलांडण्यासाठी बुचकळत होते। लेकिन रास्ते पर रहदारी यानी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा था तो वो रास्ता क्रॉस नहीं कर पा रहे थे, कारण ते आंधळे होते। इसका कारण क्या था कि वो अंधे थे, उनकी आंखें नहीं थी। गाड्यांचे एकसारखे हॉर्नचे आवाज त्यांना ऐकू येत होते और उनके कानों से सुनाई देता था, गाड़ियों के ये लगातार हॉर्न के आवाज़ वो सुन रहे थे और इसके कारण वो रास्ता पार नहीं कर पा रहे थे। उनको लग रहा था कि गाड़ी आएगी बीच में, कैसे पार करूं, इस प्रकार से। मी धावत जाऊन त्यांना अशा अवस्थेत बघताच रस्ता ओलांडण्यासाठी त्यांचा हात धरला। फिर मैंने उन आजोबा को देखा, दादाजी को देखा और मैंने दौड़ के गया मैं और दौड़ के जाके उनका हाथ पकड़ा और उनकी मदद की और उनको रास्ता क्रॉस करने के लिए मदद की और उनको रास्ता पार करवाया। तो ये मेरा अनुभव है बच्चों, आप अपना अनुभव इसमें नौवें प्रश्न के उत्तर में लिख सकते हैं। अब देखो प्रश्न दसवां।
प्रश्न दसवा है, तुमच्या घरातील व्यक्तींबरोबर सुट्टीच्या दिवशी तुम्ही कशी मजा करता ते लिहा। इस प्रश्न में पूछा गया है कि आप छुट्टियों में हैं और अपने घर के व्यक्तियों के साथ क्या कर रहे हैं, छुट्टी एंजॉय कर रहे हैं, तो एक आध दिन आप छुट्टी एंजॉय कर रहे हैं तो उसका आप कैसा मजा ले, ले सकते हैं, लेते हैं, वो इस प्रश्न के उत्तर में आपको लिखना है। तो इसमें भी ये सब आपको अपने अनुभव लिखने हैं। मैंने अपने अनुभव आपको केवल प्रश्न का उत्तर समझाने के लिए, अ, उदाहरण के, अ, लिए दिए हैं। तो देखो इसके दसवें प्रश्न का उत्तर मैंने कैसे लिखा है, उसके आधार पर आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। देखो मैंने ये उत्तर लिखा है। सुट्टीच्या दिवशी मी, माझे बाबा, माझी आई, माझी ताई, माझा दादा यांच्याबरोबर एखाद्या सुंदरशा ठिकाणी पिकनिकला जातो. आम्ही आमच्या स्वतःच्या गाडीने जातो, त्यामुळे मला खूप मजा येते. आम्ही सकाळीच उठून डबा बनवून नेतो व तेथे जाऊन एकत्र बसून गप्पा गोष्टी करत डबा खातो. खूप मजा येतो. नंतर आम्ही थोडे इकडे तिकडे फिरून तेथील सृष्टी सौंदर्याचा आस्वाद घेतो. गाण्यांच्या भेंड्या, गावाच्या नावांच्या भेंड्या वगैरे खेळतो व सायंकाळ होताच घरी परत येतो. अशा रीतीने मी माझ्या घरातील व्यक्तींबरोबर सुट्टी मनवतो. तो इसमें मैंने बच्चों ये लिखा है कि छुट्टी के दिन मैं मेरे बाबा यानी पिताजी, मेरी मम्मी, आई यानी मम्मी, मेरी ताई यानी मेरी दीदी और माझा दादा यानी मेरा भैया, इन लोगों के साथ एक सुंदर से जगह पर पिकनिक मनाने जाते हैं। वहाँ हम अपनी खुद की, अ, पर्सनल गाड़ी से जाते हैं और अपनी गाड़ी होने के कारण, अ, किसी का दूसरों का टेंशन नहीं रहता है, तो मुझे खूब मज़ा आता है। और उसके लिए हम क्या करते, सुबह उठ जाते, टिफ़िन बना के ले जाते और वहाँ जाके बढ़िया दरी बिछा के और एक साथ सब लोग बैठ के फैमिली के और गप्पे लगाते लगाते टिफ़िन खाते हैं और बहुत मज़ा आता है। और फिर हम बाद में खान, खाना खाने के बाद इधर उधर थोड़ा सा घूम लेते हैं और वहाँ के सृष्टि सौंदर्य का आस्वाद लेते हैं। और वहाँ जाके हम थोड़ा सा, अ, गाणी, गाण्यांच्या भेंड्या यानी अंताक्षरी और गांव के नाव जो होते हैं उसकी भेंड्या ने उसके भी अंताक्षरी जैसा खेल खेलते हैं। और शाम होते बराबर हम क्या करते हैं, अपनी गाड़ी में बैठ के घर वापस आते हैं। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, हमारे घर के व्यक्ति के साथ छुट्टी मनाते हैं, छुट्टी एंजॉय करते हैं। तो ये बच्चों मेरा अनुभव हो गया, आप अपना अनुभव इसमें लिख सकते हैं। अब देखते हैं हम अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारह। खालील शब्दांसारखे दोन दोन शब्द लिहा।
इसका हिंदी में अर्थ ये है, खालील यानी निम्नलिखित, नीचे दिए हुए हैं शब्दों के जैसे दो दो और शब्द आपको लिखने हैं। जैसे कि नीचे ये शब्द दिया है सड़सड़, भुरभुर, लुक लुक और खड़खड़, तो इनके जैसे आपको और दो दो शब्द लिखने हैं। तो मैंने लिख के बताए हैं, आप अपने मन से भी लिख सकते हैं। देखो बच्चों, इसका उत्तर मैंने ये लिखा है। सड़सड़ के जैसे दो शब्द मैंने लिखे हैं, कड़कड़, मड़मड़। भुरभुर के जैसे दो शब्द लिखे हैं, सुरसुर, फुरफुर। लुक लुक के जैसे दो शब्द लिखे हैं, टुक टुक, चुक चुक और एक ज्यादा लिखा है धुक धुक। खड़खड़ जैसे शब्द लिखे हैं, तड़तड़, फड़फड़, कड़कड़। तो इस प्रकार से मैंने ये शब्द लिखे। अब देखते हैं हम प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह है, हे शब्द असेच लिहा। इसका हिंदी में अर्थ ये है कि ये जो नीचे शब्द दिए हुए हैं, ये शब्द हमें ऐसे ही लिखना है। अब आप बोलेंगे कि ये ऐसे ही लिखना है देख के, तो क्यों लिखना है? क्योंकि आपकी लिखने की प्रैक्टिस होने के लिए कभी-कभी आप शब्द देख के भी ठीक से नहीं लिख सकते हैं, तो आपको आना चाहिए, इसलिए ये शब्द आपको क्या करना है, शुद्ध लेखन के लिए ऐसे ही लिखने हैं। जैसे कि उद्या, द को या लगा है, उन्हाने, तल्लीन, स्टेशन, स्वागत, वाऱ्याच्या, तेवढ्यात, येणाऱ्या, रस्त्याला, कोंबड्यांचा, स्पर्श, प्रेमळ, दुसऱ्या, कैऱ्या, सुट्टी, आंब्याच्या। ये शब्द आपको कोई भी इसमें चेंज नहीं करना है, जैसी कंडीशन में है वैसे ही लिखने हैं, जैसे के वैसे। तो यह है अपना प्रश्न नंबर बारह। अब देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह में है, खालील शब्द आपण कधी वापरतो। इसमें ये पूछा गया है कि ये जो नीचे शब्द दिए हैं, कृपया, माफ करा और आभारी है, ये हम कब यूज कर सकते हैं, इसका यूज हम कब करते हैं, ये इसमें पूछा गया है। तो इसका उत्तर है, देखो ये कृपया शब्द जो है आप सबको मालूम है हम कब यूज करते हैं कृपया शब्द, जब हम किसी को विनंती करते हैं, विनती करते हैं, तब कृपया शब्द हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। जैसे कि बोलते हैं कृपया शांत बैठिए, कृपया शोर मत कीजिए, है ना, ये क्या है, विनंती है। तो विनंती जब करते हैं तब कृपया शब्द का यूज होता है। माफ करा, ये शब्द हम कब यूज करते हैं, जिसको हम क्षमा मांगते हैं तो उस समय हम माफ करा ये शब्द यूज करते हैं। जैसे कि किसी को क्षमा मांगना है कि टीचर से, समझ लो कि टीचर से हमें क्षमा मांगना है, तो हम बोलेंगे कि टीचर माफ़ कर दीजिए, गलती हो गई, इस प्रकार से। आभारी आहे। ये शब्द हम कब यूज़ करते हैं? जब हम कृतज्ञता व्यक्त करते हैं, है ना? किसी ने हमारे ऊपर एहसान किया है तो उस एहसान का आभार व्यक्त करने के लिए हम क्या करते हैं? ये शब्द का यूज़ करते हैं, आभारी आहे। जैसे कि किसी ने मेरी मदद की तो हम क्या बोलेंगे? आपने मेरी मदद की इसलिए मैं आपका आभारी हूँ। इसका मराठी में बोलेंगे की तुम्ही माझी मदत केली त्याबद्दल मी तुमची आभारी आहे। इस प्रकार से। तो ये हो गया बच्चों प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर। अब नीचे का प्रश्न देखो। आपण एका वस्तूबद्दल बोलू लागलो की त्यास एक वचन म्हणतो। ये वचन का प्रश्न है बच्चों। जैसे हिंदी में आपने वचन पढ़ा होगा, हिंदी में एक वचन और बहुवचन, ये वचन के दो प्रकार होते हैं, है ना? एक वचन किसे बोलते हैं? जैसे कि एक ही वस्तु का बोध होता है तो हम उसको एक वचन बोलते हैं। जैसे कि एक पेन है तो हम क्या बोलेंगे? पेन, एक पेन। और एक किताब है तो बोलेंगे एक किताब। लेकिन एक से ज़्यादा किताब है, दो है, तीन है, सौ है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? किताबें। ये प्रत्यय लगता है उसको। तो यही इसमें बताया गया है वचन, एक वचन और बहुवचन हिंदी में होता है, संस्कृत में होता है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन वचन होते हैं और मराठी में होता है एक वचन और अनेक वचन। आप जिसको बहुवचन बोलते हैं, बहु यानी अनेक, तो उसी को मराठी में बोलते हैं अनेक वचन। तो वही इसमें समझाया है कि अगर हम एक वस्तु के बारे में बोलते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? एक वचन। आणि अनेकांबद्दल बोलू लागलो की त्यास अनेक वचन म्हणतो। और अनेक चीजों के बारे में जब बोलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? अनेक वचन बोलते हैं। उदाहरणार्थ एक झाड अनेक झाडे। एक झाड यानी ये एक वचन का उदाहरण है। एक अगर पेड़ है तो एक अगर झाड़ है तो उसको बोलेंगे हम झाड़। लेकिन अनेक पेड़ है, अनेक झाड़ है तो उसको हम बोलेंगे झाड़े। ये का प्रत्यय लगता है। इसी प्रकार से ये नीचे जो आपको कोष्टक दिया है ये आपको समझना है। ये देखो, खालील शब्दांच्या जोड्या वाचा व समजून घ्या। ये नीचे जो शब्द दिए हैं उनकी जोड़ी पढ़ो और आप समझ लो। छतरी, छतरी यानी छाता। एक है तो हम इसको मराठी में एक वचन में छतरी बोलते हैं और अनेक है तो छत्र्या बोलते हैं। जैसे कि त्र जो है ये जोड़ाक्षर, ये आधा होके उसको या लगा हुआ है। उसी प्रकार से डोळा यानी आँख, एक है तो उसको डोळा बोलेंगे, अगर एक से ज़्यादा है, दो चार जितने भी हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे? डोळे। तो यहाँ ड़ को ये ये प्रत्यय लगा है, ये। तीसरा है पाटी, पाटी यानी स्लेट। एक है तो पाटी, अनेक है तो पाट्या। आधा ट बन के उसको या लगा है।
अंगठी यानी अंगूठी, एक वचन है तो अंगठी और अनेक वचन है तो अंगठ्या, ठ को या लगा। बांगड़ी यानी चूड़ी, एक है तो बांगड़ी, अनेक है तो बांगड़िया। पुस्तक यानी किताब, एक है तो पुस्तक और अनेक है तो पुस्तक के, एक का प्रत्यय लगा है। तो ये हो गया बच्चों एक वचन और बहुवचन, इसको मराठी में बोलते हैं एक वचन और अनेक वचन। अब नीचे का प्रश्न देखो, खालील वाक्यांतील नामांना अधोरेखित करा। इसमें प्रश्न में कुछ नाम, पहले आपको नाम समझना पड़ेगा। इसमें बोला है कि नीचे जो नाम दिए हैं उसको अधोरेखित करना है, यानी अंडरलाइन करना है। ये जो वाक्य दिए हैं अ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, इसमें नाम आए हैं तो उसको अंडरलाइन करना है, हमको दिखाना है कि ये इसके वाक्य के नाम है। अब नाम यानी क्या होता है? नाम यानी नाव नहीं, नाम यानी संज्ञा, जिसको आप हिंदी में संज्ञा बोलते हैं उसको मराठी में नाम बोलते हैं। तो बस बिल्कुल हिंदी जैसा ही है, बस आ, बोलते अलग है, हिंदी में संज्ञा बोलते हैं तो मराठी में नाम बोलते हैं। यानी किसी भी चीज को, प्राणी को या भाव को दिया हुआ जो नाम होता है उसको क्या बोलते हैं? संज्ञा बोलते हैं। बस वही हमें इसमें से पहचानना है। आप लोग पढ़े होंगे तो इसको हम चलो पहचानते हैं, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है इसमें। ये मैंने यहाँ अंडरलाइन करके आपको नाम दिखाए हैं। इसमें पहला वाक्य है बच्चों, बाबांचा सदरा उसवला। तो इसमें बाबांचा ये एक नाम है और सदरा ये दूसरा नाम है। दूसरा वाक्य है आ सुमन ने गुलाबाची रोपटे, गुलाबाचे रोपटे लावले। इसमें सुमन एक लड़की का नाम है तो सुमन ने, और गुलाब, गुलाबाची ये दूसरा, और रोपटे ये तीसरा, तीन नाम आ गए, तीन संज्ञा आ गई इसमें। ई पाकिटात पैसे नव्हते, पाकिटात एक नाम, पैसे दूसरा नाम। मुले बागेत खेळत होती, मुले और बागेत ये इसके नाम हो गए। समोरून बैल येत होता, इसमें एक ही नाम है बैल। सरिता व फरीदा चांगल्या मैत्रिणी आहेत, सरिता भी नाम है, फरीदा भी नाम है और मैत्रिणी ये नाम है। पंकज ने परीक्षेत पहला नंबर मिळवला, पंकज ने ये नाम है, परीक्षेत ये नाम है और नंबर ये नाम है। तो इस प्रकार से हमने इस प्रश्न के नाम यानी संज्ञा पहचान लिए। अगला प्रश्न, सुविचार। इसमें क्या है बच्चों, यहाँ जैसे ये देखो दिए हैं सुविचार, आपको बनाने हैं इस प्रकार से। तो यहाँ ये पढ़ लो आप, बना के दिखाए हैं, लेकिन आप दूसरे भी सुविचार बना सकते हैं। पहला सुविचार है, मन प्रसन्न असेल तर कामात उत्साह येतो व काम झटपट होते। दूसरा सुविचार है, मनापासून व एकाग्रतेने काम केले की जीवनात यश हमखास मिळते। तीसरा सुविचार है, चांगले पेराल तर चांगले उगवेल हे विसरता कामा नये, कारण ते जीवनाचे सूत्र आहे। चौथा सुविचार है, अधिक मित्र हवे असतील तर दुसऱ्यांच्या गुणांचे मनापासून कौतुक करा। तो इस प्रकार से सुविचार आपको बना के लिखने हैं। अगला प्रश्न, सूचना फलक। सूचना फलक का क्या अर्थ है? बहुत बार क्या होता है, हमें सूचनाएं दी जाती हैं, मौखिक रूप से भी सूचनाएं दी जाती है, लेकिन मौखिक रूप की सूचनाओं का पालन नहीं किया जाता है। जगह जगह सूचनाओं के बोर्ड लगे रहते हैं, तो उसको बोलते हैं सूचना फलक। जैसे कि इस प्रकार के बोर्ड रहते हैं, तिकिटा एवढेच पैसे वाहकास द्यावे, तिकीट मागून घ्यावे। जैसे कि हम बस में बैठते हैं तो कुछ लोग पैसे देने के टाइम में उनके लिए सूचना है कि टिकट के इतने ही पैसे आप वाहक यानी कंडक्टर को दो और कंडक्टर से तिकीट ले लो। स्त्रिया व अपंग यांच्यासाठी राखीव ठेवलेल्या जागेवर बसू नये। बहुत बार क्या होता है, गाड़ी में, बस में स्त्रियों के लिए, अपंगों के लिए, महिलाओं के लिए रिजर्व सीट रहती है, लेकिन क्या होता है उस जगह पर भी लोग बैठ जाते हैं, तो इसलिए वहाँ सूचना लिखी होती है बस में, गाड़ी में कि स्त्रिया व अपंग यांच्यासाठी राखीव ठेवलेल्या जागेवर बसू नये। यानी कि महिलाओं के लिए और अपंगों के लिए जो राखीव सीट है उस सीट पर कोई भी नहीं बैठेगा। तीसरी सूचना है, स्पीड ब्रेकरकडे करू नका दुर्लक्ष, अपघात होऊ नये म्हणून द्या सदैव लक्ष। यानी कि स्पीड ब्रेकर्स लगे हुए रहते हैं रास्ते में, एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए इसलिए, लेकिन फिर भी लोग क्या करते हैं, अपनी गाड़ी बहुत स्पीड से ले जाते हैं, ध्यान नहीं देते हैं स्पीड ब्रेकर के तरफ। तो इसीलिए वहाँ सूचना लगी होती है कि स्पीड ब्रेकर के तरफ आप दुर्लक्ष यानी दुर्लक्ष मत कीजिए, यानी ध्यान दो, अपघात हो नये यानी एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए, इसलिए सदैव आपको क्या करना है, उसकी तरफ ध्यान देना है। वाहन चालवताना मोबाईलचा वापर नेहमी टाळावा। यानी कि वाहन चलाते समय आपको क्या करना है, मोबाइल का यूज नहीं करना है, उसको टालना है। इस प्रकार की सूचना भी दी जाती है क्योंकि बहुत बार इससे भी एक्सीडेंट होते हैं। तो ये है सूचना फलक, आप लोग समझ गए होंगे इससे। तो ये है अपना सूचना फलक। आगे का प्रश्न, आगे का प्रश्न ये है वाचा। वाचा यानी पढ़ो।
अब पढ़ना है, क्यों पढ़ना है? क्योंकि कभी-कभी हमारी रीडिंग अच्छी नहीं होती है, हम ठीक से नहीं पढ़ पाते हैं। तो ये पढ़ने का अगर हम प्रैक्टिस करेंगे, सराव करेंगे तो हम अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसलिए ये यहाँ प्रश्न दिया है कि वाचा यानी पढ़ो। काल सकाळी सहाच्या सुमारास मी बाबांबरोबर फिरायला गेलो होतो. पूर्वेकडून सूर्य वर येत होता. सूर्याची ती लालसर पिवळी किरणे किती वेगळी व छान दिसत होती. त्यांच्याकडे मी वारंवार पाहत होतो. सकाळचा तो गारवा किती छान वाटत होता. रस्त्यातल्या झाडांवर वेगवेगळे पक्षी बसलेले होते. त्यांचे वेगवेगळे आवाज कानांवर पडत होते. बाबा खूपच भरभर चालत होते. चालता चालता मी मात्र दमलो होतो. बाबांना मी थांबायला सांगितले. आम्ही एका ठिकाणी बसलो. बाबा सकाळच्या मोकळ्या व शुद्ध हवेविषयी मला सांगत होते. खरंच त्या शुद्ध व मोकळ्या हवेचा अनुभव मला येत होता. मला प्रसन्न व ताजेतवाने झाल्यासारखे वाटत होते. रोज सकाळी लवकर उठण्याचा आणि फिरायला जाण्याचा अनुभव तुम्ही पण घ्या, तुम्हालाही छान वाटेल. ये मैंने पढ़ लिया है. तो इसमें पढ़ने में क्या होता है, कहाँ हमें रुकना चाहिए, कहाँ हमारा सेंटेंस ख़त्म होता है, कहाँ चालू होता है, पढ़ने में अपने वाक्य में जो चढ़ उतार, ये सब चीज़ इसमें बताई गई है. तो ये हो गया वाचन, वाचा. तो इस प्रकार से बच्चों maza anubhav इस पाठ का स्वाध्याय हमने यहाँ देख लिया है. Thank you.